नमस्कार, Khabrain Abhi Tak देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ कीर्ति कंसल। आज हम हाजिर हैं pious ayurveda के खास कार्यक्रम के साथ, जिसमें बात होगी आपके स्वास्थ्य से जुड़ी आपकी खुशहाल जिंदगी की। और इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इंद्रजीत कौर, जो कि एमडी हैं वैशजा कल्पना में और जो कि गोल्ड मेडलिस्ट हैं वैदिक एस्ट्रोलॉजी में। तो मैम, सबसे पहला क्वेश्चन आपसे यही होगा, सबसे पहला प्रश्न आपसे यही होगा कि वैशजा कल्पना क्या है?
वैशज्य कल्पना है कि हम दवाइयों की कल्पना कैसे करते हैं।
जी।
कल्पना होता है कि किसी चीज़ को बनाना, तो हर पेशेंट की जैसे प्रकृति डिफरेंट होती है तो उसके मुताबिक हम लोग medicines कैसे बनाते हैं, तो वो आ जाता है कि भैषज्य कल्पना में कि हमने किसी के लिए कैसे दवाई बनानी है, तो उसको बोलते हैं भैषज्य कल्पना।
जी। जी।
दवाई को कल्पना करना मीन्स उसको प्रिपेयर करना।
जी।
तो उसी चीज़ में मास्टरी करी है मैंने, उसी के अकॉर्डिंगली मैं medicines बनाती हूँ।
जी, यानी कि दवाई को कल्पना करके बनाना कि किस तरह के रोग के लिए कौन सी दवाई ली जाएगी।
हाँ।
तो अगला प्रश्न हम आपसे लेते हैं मैम। आज बेसिकली हमारा पूरा प्रोग्राम जो आधारित है वो आयुर्वेदा पर आधारित है। तो सबसे पहले हमारे दर्शकों को ये बताइए कि आयुर्वेदा आखिर है क्या और इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है?
आयुर्वेदा मेनली आय आयुर का ज्ञान, आयु का ज्ञान आयुर्वेद बोलते हैं।
जी।
जिस वेद में आयु का ज्ञान हो उसको बोलते हैं आयुर्वेदा।
जी।
आयुर्वेद की उत्पत्ति मेनली जब देवता और असुरों का समुद्र मंथन हो रहा था तो उस टाइम लॉर्ड धन्वंतरी अमृत कलश लेके समुद्र मंथन से पैदा हुए थे। He was the four चौदहवां रतन हम उनको बोल सकते हैं।
जी।
तो चौदहवां रतन लॉर्ड धन्वंतरी थे। वो आयु अमृत कलश के साथ इस पृथ्वी पे आए लोगों का बेनिफिट के लिए कि आपको कैसी आयु का हम बेटर health आपको दे सकते हैं, तो इससे आयुर्वेद की उत्पत्ति हुई। आयुर्वेद मेनली जैसा कि दो वर्ड से बना है, आयु और वेद। आयु का ज्ञान मेनली आयुर्वेद का जो मेन प्रयोजन ही यही है कि हमने कैसे जो लोग हेल्दी हैं उन लोगों के health को हम लोग कैसे मेंटेन करना है।
जी।
दूसरा उसमें आ जाता है कि जो लोग बीमार हैं तो उनको हमने कैसे ठीक करना है। तो मेन जो है आपके health को मेंटेन करना ही आयुर्वेद का मेन मोटिव है।
जी।
तो दैट्स ayurveda.
अ, जिस तरह से शुरू में ही हमने बताया कि आप गोल्ड मेडलिस्ट हैं वैदिक आयुर्वेदा में, तो अ, आयुर्वेदा को किस तरह से जोड़ के देखा जा सकता है वास्तु शास्त्र के?
Yes, वैदिक वास्तु एंड एस्ट्रोलॉजी में, यस हाँ।
एग्जैक्टली।
तो एक्चुअली मैंने ये uh, मानना है कि हमारी जो बॉडी जो बनी हुई है वो पंचभूत से बनी हुई है। तो आयुर्वेद का जो मेन बेसिक है वो तीन त्रिदोष पे हम लोग काम करते हैं, वात, पित्त और कफ। वात जो भी हमारी बॉडी की सारी मूवमेंट्स होती हैं वो वात से रिलेटेड है, कहीं पे भी गति है वो वात का काम है, वात मीन्स वायु। और जो भी मेटाबॉलिज्म है, जो गर्मी की चीज़ें हैं, वो पित्त का काम है। और तीसरा स्नेहन, स्नेहन कहीं पे भी बॉन्डिंग जो है वो चाहे म्यूकस मेम्ब्रेन की है हमारी बॉडी में या किसी भी तरीके का जहाँ पे भी बॉन्डिंग का काम आ जाता है, जैसे लंग्स में है, तो ये सारा कफ का काम है। तो तीन जो चीज़ों से बनता है मेनली वात, पित्त, कफ। बट वात, पित्त, कफ भी अगेन ये जो पंच महाभूत हैं उनके कॉम्बिनेशन से ही वात, पित्त, कफ त्रिदोष जो बने हुए हैं। जैसे पृथ्वी और जल की कॉम्बिनेशन से हम लोग कफ की उत्पत्ति मानते हैं, वायु और आकाश से हम लोग वात की उत्पत्ति मानते हैं और अग्नि और वायु से हम लोग पित्त की उत्पत्ति मानते हैं। तो तीनों दोष हमारे पंचभूतों से बने हुए हैं। ऐसे ही एस्ट्रोलॉजी भी इसी चीज़ को मानती है, ऐसे ही हमारे वास्तु भी इसी चीज़ को मानते हैं। तो जब मैंने प्रैक्टिस शुरू करी और मैंने देखा कि कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं कि पेशेंट को उतनी दिक्कत नहीं होती है, फिज-, फिजिकली हम लोग उसको देखते हैं कि उसके दोष इतने डिस्टर्ब नहीं होते, ये जो दोष वात पित्त कफ हम जिसको बोलते हैं वो इतने डिस्टर्ब नहीं होते जितने उसके सरकमस्टांसेस जहाँ पे वो रहता है या उसका जो फिजिकल और या मेंटल जो उसका बैलेंस है वो इन सारी चीज़ों से डिस्टर्ब होता है। तो मैंने इस चीज़ की स्टडी करी कि कैसे हर चीज़ हर आ, हमारे पंच महाभूतों से जुड़ती है। तो अल्टीमेटली मैं बोलूँ कि हर चीज़ का नटशेल आ जाता है पंच महाभूतों से, और पंच महाभूतों से कैसे हमारी बॉडी की उत्पत्ति होती है, कहाँ पे जाके हम उन चीज़ों को बेसिकली मतलब कहाँ से ओरिजिनेट होते हैं और कहाँ जाके हम उसको ठीक कर सकते हैं। So that was all my motive of learning मतलब एवरी वैदिक साइंस, क्योंकि हमारे चरक जो है, जो हमारे मेन गुरु हमारे आयुर्वेद के माने गए हैं चरक, उनको उनका ये कहना है कि अगर कोई पेशेंट आपके पास आता है तो आपको उसको पूरी तरीके से हील करना है, ना कि आपने सिर्फ उसकी व्याधि ठीक करनी है।
जी।
व्याधि मीन्स उसकी फिजिकल जो एलिमेंट्स हैं, सिर्फ उसी चीज़ को नहीं ठीक करना, आपने उसको पूरी तरीके से आपने उसको हील करना है। सो आपको उसके लिए किसी भी हद तक जाना पड़े, किसी भी नॉलेज को आप जो भी सारी वैदिक साइंसेस जितनी भी हैं, आपको उसकी पूरा ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। अ, क्योंकि पेशेंट जब आपके पास आता है तो वो अपनी फैमिली पे भी इतना रिलाई नहीं करता, मुझे लगता है, जितना वो उसको डॉक्टर के ऊपर रिलाई करता है कि ये डॉक्टर ने मुझे ये बोल दिया है तो इससे ऊपर मेरे लिए कोई भी चीज़ नहीं है।
जी। जी।
तो डॉक्टर को अ, अपने पेशेंट के प्रति बहुत वफादार होना चाहिए और हर संभव तरीके से उसकी हेल्प करनी चाहिए। तो अ, उसी चीज़ को फुलफिल करने के लिए मैंने ये सारी स्टडीज़ सीखी ताकि कहीं पे भी कोई कमी पेशी ना रह जाए पेशेंट के हील होने में।
जी।
सो आई कंबाइंड एवरीथिंग कि मैं बहुत बार होता है कि आपको प्रॉब्लम उतनी नहीं होती बट जिस जगह पे आप बैठ के काम कर रहे हो वही इतनी चीज़ आपको डिस्टर्ब कर करती है। आप ज़रा सी टेबल चेयर आप शिफ्ट कर लेते हो, you become all right.
जी।
तो बहुत सारी चीज़ें बहुत इजीली ठीक हो सकती हैं।
जी, जिस तरह से आपने बताया कि इन सभी चीज़ों का आपस में क्या रिश्ता है, जिस तरह से आपने बताया कि तीन दोष होते हैं वो पंचभूत से रिलेट करते हैं और किस तरह से आपकी बॉडी आगे रिएक्ट करती है, क्या-क्या आपको रोग हो सकते हैं।
हाँ। हम्म।
इंद्रजीत कौर, मैं ये कहना चाहूँगी कि आज हर एक घर में देखा जाता है कि हर एक व्यक्ति कहीं ना कहीं से मानसिक रूप से या शारीरिक रूप से बीमार है, या फिर यूं कह लीजिए कि कोई ना कोई व्यक्ति स्ट्रेस की बीमारी से परेशान है।
हम्म। हम्म।
तो आज आप हमारे चैनल के माध्यम से किस तरह से बताएंगे कि हमारे दर्शकों को कि स्ट्रेस को दूर किया जा सके?
बिल्कुल सही कह रहे हैं। स्ट्रेस के लिए देखो अ, मैं यही बताऊंगी कि ये मेरा pious ayurveda जो सब देख रहे हैं, मैंने इससे शुरू किया है अपना, और यहाँ पे मैं हर नॉलेज भी शेयर करती हूँ। यहाँ पे मैंने पूरा पूरा इलेबोरेटेड टॉपिक्स लिखे हुए हैं कि आप हम लोग बीमार क्यों हो रहे हैं मेनली तो है ना, मेंटली एंड फिजिकली।
जी।
तो यहाँ में मैंने, मैं आपको बताऊँ कि मैंने पूरी रिसर्च करी कि हम लोग क्यों परेशान हैं आज की डेट में इतना ज़्यादा। एक तो ये है कि हम इतनी फास्ट हो गई है हमारी लाइफ, भागते जा रहे हैं हम, और पेस में जो अब बताऊं कि मेंटली एंड फिजिकली हम उसमें एक हार्मनी जो हम लोगों को बैलेंस करनी चाहिए दिमाग में और बॉडी में, वो मेंटेन नहीं हो पा रही।
जी।
जब हम लोग मेंटेन नहीं कर पाते अपनी पेस को, तब हम लोग परेशान होते हैं कि ये मेरे से ये काम अभी तक नहीं हुआ, ये काम मेरे से अभी तक नहीं हुआ। तो वहाँ पे जाके हमें मेंटल डिस्टर्बेंस शुरू होती है। और आ, आज की डेट में अगर देखा जाए तो मोबाइल्स ने, मैं बोलूँ, एक तो पैसे ही पेस पेस ज़िंदगी बहुत ज़्यादा स्पीड से चल रही है, और दूसरा जो मोबाइल की रेडिएशन है, मोबाइल छोड़ो बाकी सारी चीज़ें भी आप देखते हैं कि घर में माइक्रोवेव हैं या टेलीविज़न है, एलईडीज़ हैं, कंप्यूटर्स हैं, हर चीज़ जो है that is emitting electromagnetic radiation.
जी।
और वो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हमारे एमिट हो रही हैं, they are affecting our mental, you know, हमें एक एकदम से इफेक्ट करती हैं। और उससे क्या होता है, हमारी स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है, क्योंकि आप 24 घंटे वो सारी चीज़ों को फेस करते हो और दिमाग जो है, ब्रेन जो है आपका मैसेजेस को रिसीव करने में, फॉरवर्डिंग करने में लगा हुआ है।
जी।
और तो उसको अब जब किसी चीज़ को आप दूसरे काम पे लगा लोगे तो उसका जो बेसिक काम है that gets disturb, है ना।
जी।
तो ब्रेन का मेन काम है हार्मोन्स को सिक्रीशंस करना। हार्मोन्स की सिक्रीशंस मेनली ब्रेन से होती है। तो जब वो उस चीज़ को छोड़ के, हार्मोन्स की रिलीज़ को छोड़ के वो मैसेज पढ़ने में लगा रहेगा तो आप सोचो कि वो आ, सारे मेटाबॉलिक डिसफंक्शंस होंगे।
जी, जी।
अब डायबिटीज़ की हार्मोन्स जो चाहिए हमें वो रिलीज़ नहीं हो रहे। गर्ल्स को आ, अपने मेंस्ट्रुअल साइकिल्स को ठीक रखने के लिए हार्मोन्स चाहिए वो नहीं हो रहे। फर्टिलिटी के लिए हमें हार्मोन्स चाहिए वो नहीं हो रहे। बॉयज़ को अपनी बॉडी बिल्डिंग के लिए हार्मोन्स चाहिए वो नहीं हो रहे। तो जब वो बॉडी नहीं बना रही तो बाहर से सारी चीज़ें आप, आपको सप्लीमेंट्स जब लेने पड़ते हैं तो वो सारी चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती हैं। अब कोई भी चीज़ आप सप्लीमेंट्स भी लेते हो तब भी आपको नहीं इफेक्ट पड़ता। उसका उसका मतलब ये है कि क्योंकि आप बाहर से कोई भी चीज़ लेते हो बट वो जब तक बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होगी तब तक वो न्यूट्रिशन नहीं दे पाएगी। हाँ, आयुर्वेद में हम लोग सात धातुओं को जानते हैं कि रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। शुक्र जो है that is the last seventh धातु। अब जब आप कुछ खा रहे हो उससे रस जो आपका आ रहा है, रस से आप रक्त की ट्रांसफॉर्मेशन ही नहीं हो रही, खाने से आपका ब्लड ही नहीं बन रहा, ब्लड ही नहीं बन रहा तो आप सोचो कि बाकी उत्तरोत्तर धातुएं तो मतलब बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है।
जी।
तो जहाँ पे यहाँ मेटाबॉलिज्म जब डिस्टर्ब होना शुरू होता है तो या तो फैटनेस बढ़ती जाती है या फिर बहुत ज़्यादा क्रिश होना शुरू हो जाते हैं लोग।
जी।
आप सोचो कि स्टारवेशन की वो वो आ जाता है, तो एक्यूमुलेशन ऑफ दोषा होने शुरू हो जाती है हमारा बॉडी प्रॉपर। आप सोचोगे आज की डेट में सोचो इतनी सारी medicines हैं जो सिर्फ बॉडी को क्लीन करने के लिए चलती हैं। आप सोचो कि इतनी ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन क्यों है लोगों को ना। अब देख सब लोग सोचते हैं वो पेट सफा या कुछ भी, इतनी सारी कायम चूरन क्यों इतना सेल होते हैं, क्योंकि मेटाबॉलिज्म ही आपका ठीक नहीं है। जितना आप हैप्पी नहीं रहोगे, जितना आपका वो डाइजेशन प्रॉपर नहीं होगी, आपका कॉन्स्टिपेशन रहेगा ही रहेगा। तो मेनली जब तक डिटॉक्सिफिकेशन नहीं होगी बॉडी की तब तक दोषों का रहना बॉडी में मतलब लाजमी है। वो सोचो कोई आपको कोई भी चीज़ है जिसका निष्कासन होना चाहिए वो हमारी बॉडी में रहेगी तो वो कैसे ठीक होगी, you know that is the basic of बीमारियां क्यों हैं आज की डेट में और मेंटली क्यों डिस्टर्ब हैं लोग।
जी। ji. जी, जी।
मेंटली डिस्टर्ब होंगे तो बॉडी भी डिस्टर्ब होगी ही होगी।
जी।
सो मेनली मैं तो ये कहूँगी सबसे पहले तो देखिए कि जो होना है वो होगा। आपको कुछ भी हालात हैं, आपको खुश रहना चाहिए पहली बात तो।
जी, जी।
अगर आप हैप्पी रहेंगे तो आप हर चीज़ को फेस कर पाओगे। अगर आप खुश ही नहीं रहोगे, आप हेल्दी ही नहीं रह पाओगे, तो आप बाकी चीज़ों को कैसे हैंडल करोगे ना, आप नहीं कर पाओगे।
जी।
तो मेनली तो खुश रहना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
जी, यानी कि मैम ने आपको मूल मंत्रा बता दिया है कि ज़िंदगी में अगर खुश रहिएगा तो आपके सारे रोग कट जाएँगे।
बाकी सारी चीज़ें हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जब हम लोग खुश रहते हैं ना तो हमारे जो, आप सोचो कि जो वो वाइब्रेशंस हैं हमारी, इसका ये नहीं है कि सिर्फ खुश रहना है तो उसका आपकी हर सेल पे उसका इफेक्ट होता है। जब आप खुश रहते हैं तो वो सारी वाइब्रेशन आपके इंटरनल सेल्स को जाती हैं, आपका एक एक सेल हैप्पी होता है। जब आप हंसते हैं, जब आपका मन खुश होता है, तो वो सारे सिग्नल आपके एक एक बॉडी के पार्ट्स को जाते हैं, और जब वो बॉडी के पार्ट्स को जाते हैं तो they become happy. आपने देखा होगा कि जो स्माइली होती है उसका कितना अच्छा सा साइन होता है कि उसको प्लीजिंग लगता है हर चीज़ को देखना। और जो वो हमने गुस्से वाली स्माइलीज देखती देखते हैं, वो देखते ही आपको नेगेटिविटी सी आती है, और हैप्पी वाली स्माइली देख के ही आपको नहीं भी इच्छा होगी, आप फिर भी खुश होते हो, उसको देखते मात्र से ही आपको खुशी सी मिलती है।
जी। जी। जी।
तो सेम हमारे सेल्स का है। अब वो हम लोग अगर खुश होंगे तो वो खुश होंगे, नो मैटर। आज की डेट में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसको किसी तरीके की परेशानी ना हो, तो परेशानियां तो रहेंगी रहेंगी, वो आप खुश खुश होके भी उसको फेस कर लोगे तब भी रहेगी, आप उसको दुखी होके भी फेस करोगे तब भी रहेगी।
जी। जी।
तो at least you should be healthy, है ना, तब आप जल अच्छा हाँ।
जी, तो बिल्कुल ये बात तो सच ही है कि अगर हम खुश रहेंगे तो हमारी ज़िंदगी में रोग नहीं पनपेंगे। इसके साथ ही आपने बताया कि जिस तरह से स्ट्रेस की एक वजह ये भी है कि हम मोबाइल फ़ोन ज़्यादा यूज़ करते हैं या फिर अपनी ज़िंदगी में व्यस्त रहते हैं, मेडिटेशन वगैरह नहीं करते, जिस वजह से हमें खुद को ही समय देने का समय नहीं है।
हाँ बिल्कुल एग्जैक्टली। हम्म
तो क्या क-, जिस तरह से स्ट्रेस होता है तो एक लक्षण ये भी देखा जाता है कि सिर में दर्द होता है, माइग्रेन होता है या कुछ भी होता है, तो उसके लिए लोग भाग करके डॉक्टर के पास जाते हैं, होम्योपैथिक, अ, अ, इलाज करवाते हैं अपना, लेकिन आज भी आयुर्वेदा पर विश्वास किया जाता है, ऐसा क्यों?
हम्म। अम, वही मैं बताती हूँ, आयुर्वेद मेनली बेसिक चीज़ों को लेके चलते हैं। हम लोग ये बोलते हैं कि आपके घर में जो चीज़ें हैं आप उसी से भी ठीक हो सकते हैं।
जी।
अब जो आप माइग्रे माइग्रेन की बात कर रहे हैं, तो माइग्रेन क्यों होता है मेनली? आपकी बॉडी में जो happy hormones, I would say कि हैप्पी हार्मोन्स जो हमें चाहिए वो नहीं सिक्रीट होते, आपका खाना डाइजेस्ट नहीं हुआ, आपकी बॉडी में एसिडिक एसिडिक वैल्यू बढ़ गई है ज़्यादा, तो उससे आपको आपका हेडेक वगैरह होना शुरू हो जाता है। उसका साथ में यही फिर अगेन कहीं पे भी मैं कोई भी रीज़न लूँगी तो मेटाबॉलिज्म बीच में ज़रूर आएगा, क्योंकि हर जगह मेटाबॉलिक मेटाबॉलिज्म ही है जो हर चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है।
जी।
अब यहाँ पे हम अगर लेते हैं एसिडिटी या हाइपर एसिडिटी या अमल पित्त हम लोग आयुर्वेद में बोलते हैं, अमल पित्त को लेते हैं कि बॉडी में आपके पित्त बनना शुरू हो जाता है। पित्त क्या है? आयुर अब स्टमक में जो हम लोग जब खाना खाते हैं और स्टमक में आपके जो है एच सी एल प्रोड्यूस होता है जो आपके खाने को डिसइंटीग्रेट करता है। हम लोग जो मॉलिक्यूल्स हमारे खाना जाता है उसको जो मॉलिक्यूल्स को फाइनर मॉलिक्यूल्स में जब हम लोग तोड़ते हैं तो वहाँ पे हमारा एक एच सी एल स्क्रीट होता है स्टमक में, जो खाने को डाइजेशन में हेल्प करता है। होता क्या है, आज की डेट की बता रही हूँ मैं कि आज की डेट में क्यों प्रॉब्लम होती है। हमारा जैसे ब्रेकफास्ट का टाइम है, अगर हमारा आठ बजे हमारी बॉडी को पता है कि आठ बजे मैंने ब्रेकफास्ट करना है और उसके बाद मुझे लंच जो है एक बजे मिलेगा या बारह बजे मिलेगा। होता क्या है कि आपने आठ बजे तो खा लिया है बट बारह या एक बजे वाला आपका नहीं टाइम पता कि मुझे किस टाइम पे खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो बॉडी आपका स्टोर करना शुरू कर देती है खाना, तो वो उसका अपना जो है सिस्टम डिस्टर्ब हो जाता है। उसको ये पता है कि अभी मुझे अभी तो मिल गया, अब दूसरे टाइम पे पता नहीं क्या कब मिलेगा कब नहीं मिलेगा, तो स्टोरिंग में उसकी जो है वो ज़्यादा चला जाता है। आजकल जो मैं प्रॉब्लम देखती हूँ स्टोरिंग में हो जाता है, और जो आपका उस टाइम पे जो डाइजेशन होता है तो एक ट्रिगर होता है, जब हमें भूख लगती है तो एक ट्रिगर होता है जो हमें आपको लगता है कि मुझे अब भूख लगी है। जब हमें भूख लगी है उस टाइम तो हमने खाना खाया नहीं, वो ट्रिगर जो होता है वो इसलिए होता है कि अब टाइम है कि हार एच सी एल प्रोड्यूस होगा बॉडी में।
जी।
अब वो टाइम निकल गया, वो एच सी एल आके वहाँ पे बैठ गया, खाना आप उसके बाद बहुत लेट खा रहे हो, तो वो जो वहाँ पे खाली रहता है, कहाँ तो उसने खाने को डाइजेशन करना है, जब वो खाली आपके स्टमक में रहेगा तो वो उसका आ, हम लोग कहते हैं कि बैक फ्लो शुरू हो जाता है।
जी। जी। जी।
तो बैक फ्लो शुरू होगा तो आपके वो गले में आना शुरू हो जाता है, वो एसिडिटी होनी शुरू हो जाती है।
जी।
जब एसिडिटी होगी तो नेचुरली जो चीज़ आपके बॉडी के लिए नॉर्मल नहीं है और वो फिर आपके सिर में चढ़ना शुरू हो जाता है। So this is the all phenomena आज की डेट में जो इतना माइग्रेन और ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं, क्योंकि बॉडी को खुद ही नहीं पता कि मुझे कब क्या चीज़ मिलनी है। देखा है किसी चीज़ का कोई टाइम फिक्स नहीं है लोगों का।
जी।
आ, मैं ये कहूँ कि आप कुछ भी नहीं छोड़ो, मैं कभी नहीं कहती कि आप पिज़्ज़ा नहीं खाओ या ये नहीं खाओ, जो आप लोगों का स्टाइल है आज की डेट में यंग जनरेशन, क्योंकि इतना बिजी होते हैं, उनको ये बोलें कि आप जी खाना खुद बनाओ या घर पे जाके बनाओ, तो दैट इज़ नॉट पॉसिबल है ना। तो मैं ये कहती हूँ कुछ भी खाओ बट टाइम पे खा लो। अगर आप टाइम पे भी खा लेते हो तो फिफ्टी परसेंट आपकी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी। खाना हमेशा गर्म खाना चाहिए, वो भी आपको हेल्प करेगा।
और पार्ट्स पे खाओ और टाइम पे खाओ।
जी।
तो अगर ऐसे भी चलते हैं तो मीन्स बॉडी के लिए वो हो जाता है something is better than nothing. अगर आप वैसा भी चल लेते हो तो एटलीस्ट मतलब you are not going to be sick, that is for sure.
Okay. Ji.
Time पे अगर आप खाना खाते हो तो दैट मतलब मेरा ये कहना है कि खाना खाओ, कुछ भी खाओ पर टाइम पे खाओ।
तो यानी कि स्वस्थ रहने का दूसरा मूल मंत्र ये है कि खाना खाएँ, टाइम पर खाएँ खाएँ और उसके साथ ही गर्म खाना खाएँ तो आप स्वस्थ रहेंगे।
हाँ, टाइम पे खाना, ताज़ा खाना खाएं, मतलब गर्म और ताज़ा खाना खाएं, मतलब उसी टाइम पे बना हुआ आप खाना खाते हैं तो आप हेल्दी रहेंगे हमेशा।
जी।
जब हम लोग टिंड फूड खा, खाते हैं, खाना हमारे पास स्टोर किया हुआ है, हम उसको रीहीट करके खाते हैं, तो वो आपके लिए नहीं अच्छा। खाना फ्रेश होना चाहिए, चाहे कुछ भी खाओ आप, फ्रेशली प्रिपेयर्ड खाना होना चाहिए अगर आप हेल्दी रहना चाहते हो तो।
जी।
कोई दिक्कत नहीं है, आप वो पिज़्ज़ा बर्गर भी अगर खा लेते हो तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें।
जी। जी, इसके साथ ही हमारे दर्शकों को ये भी बताइए कि आयुर्वेदा और हर्बल में क्या अंतर है?
हम्म। देखो, हर हर कोई भी जड़ी बूटी है, है ना, जैसे जीरा है, धनिया है, ये सारी चीज़ें हर्ब भी हैं, ये herbs भी हैं, बट जब हम उनको किसी तरीके से उसको यूज़ करते हैं then it becomes Ayurvedic.
जी। जी।
आय जब किसी की मात्रा और किसी के गुण धर्म दे के हम लोग उसको यूज़ करते हैं तो वो एक औषधि बन जाती है।
जी।
ऐसे तो जीरा हम लोग खाने में डेली लेते हैं, है ना, और हल्दी डेली लेते हैं, मिर्चें डेली लेते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। गरम मसाले में लौंग, इलायची वगैरह सारी चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं, वो herbs हैं, बट जब उनकी मात्रा फिक्स हो जाती है और, और वो एक मेडिसिन के रूप में हम लोग जब यूज़ करते हैं then it become औषधि।
जी।
हर चीज़ की एक मात्रा जब फिक्स हो जाती है।
जी, तो इसके साथ ही आप जिस तरह से हमने शुरुआत में बताया था कि आप गोल्ड मेडलिस्ट हैं वैदिक आयुर्वेदा में, वैदिक एस्ट्रोलॉजी में गोल्ड मेडलिस्ट हैं, तो क्या मैं आपसे ये पूछ सकती हूँ कि इसके पीछे क्या लक्ष्य था कि आपको इसी फील्ड में जाना था, इसी क्षेत्र में अपना नाम कमाना था?
वैदिक एस्ट्रोलॉजी है, एस्ट्रोलॉजी, हाँ हाँ। हम्म। नहीं देखो, मेरा शुरू से ही एक पैशन था आ, मतलब लोगों को हील करने का। I never say that I treat patient, मैं ट्रीट नहीं करती लोगों को, मैं हील करती हूँ। क्योंकि मुझे ये होता है कि अगर कोई मेरे पास आया है, uh, मेरे पास मेनली आप सोचो कि क्रॉनिक पेशेंट्स होते हैं मेरे पास, जो uh, मतलब सब जगह से मतलब इतने बड़े बड़े वो सारी इन्वेस्टिगेशंस लेके आते हैं, uh, उसके साथ आते हैं। तो मेरा जो मेन था कि मैंने आपको बिल्कुल ठीक करके भेजूंगी, मेरा सिर्फ ये नहीं है कि आपको कोई दिक्कत है तो मुझे सिर्फ उसी को ठीक करना है, साथ में मुझे आपको हील करना है कि आपका बेसिक रीज़न क्या है वो आपको पता होना चाहिए। तो उसके लिए मैं लोगों को पूरा समझाती हूँ, मतलब जब तक मैं समझा नहीं दूंगी तो मुझे तसल्ली नहीं होती। तो मैं उनको ये बताती हूँ कि these are the reason you are suffering, ये प्रॉब्लम है, आप यहाँ पे आपका ये कमी है आप में, आपको ऐसे करना चाहिए, ये आप गलत कर रहे हो, इसको आप ऐसे सुधारोगे तो आप ठीक हो जाएगा। तो इसीलिए फिर मैंने देखा कि अगर एक, एक पेशेंट को चार दिन लगते हैं, अगर आपको फीवर है और उसको चार दिन लगते हैं ठीक होने में, तो वो उसको अगर ज़्यादा टाइम लगता है तो क्यों लग रहा है?
जी।
तो मैंने एस्ट्रोलॉजी और वास्तु साइंस पढ़ी ये देखने के लिए कि जो हमारी डायरेक्शंस हैं, जो हमारे घर की डायरेक्शन या जहाँ पे हम लोग या ज़्यादा वर्क करते हैं, जो हमारे काम की जगह है, वो जो जगह है वो हमारे health पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती हैं। तो उन चीज़ों को मैंने स्टडी किया कि कैसे वो रिलेट करती हैं हमारी बीमारियों के साथ।
जी।
तो इसलिए मैंने मैंने
जी। तो आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद थी डॉक्टर इंद्रजीत कौर। बहुत बहुत शुक्रिया मैम हमारे साथ स्टूडियो में बने रहने के लिए और जीवन के इतने अच्छे मूल मंत्र देने के लिए कि जिसे अगर हम अपनाएं अपनी ज़िंदगी में तो हम सचमुच में ही स्वस्थ रह सकते हैं। फिलहाल नमस्कार।
thank you.